2024 का लोकसभा चुनाव अब तीसरे चरण की तरफ बढ़ चुका है। सियासी बोल और सियासी बयान भी अब आना शुरू हो चुके हैं। तमाम तरह के धार्मिक बयानों की भी चर्चा इस वक्त काफ़ी ज़्यादा है। लोग अलग अलग तरीके से बयान दे रहे हैं। राम और शिव में भी यहाँ तक कि भगवान को बांटने का काम किया जा रहा है। लोग क्या सोचते हैं, लोगों की क्या राय है, यही जानने के लिए हम जनता के बीच में हैं। तमाम लोग आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हैं और हम लोगों से बात करेंगे, लोगों से जानेंगे कि लोगों की आखिर क्या सोच है और लोग क्या कहना चाहते हैं। इन्हीं तमाम चीज़ों पर लोगों की राय हम लेने का काम करेंगे। क्या आ, लग रहा है इस बार 2024 में अब जैसे चुनाव नज़दीक आ रहा है, तमाम अहम मुद्दे भी हैं और राम, शिव, इन तमाम चीज़ों को लेकर के भी बयान आना शुरू हो गए।
जब कोई भी राजधर्म धर्म का अगर कवच पहन ले तो जान लीजिए कि राजा और राजा धर्म राजधर्म का सब तिलांजलि वो हो गया है। तो राजधर्म का राजधर्म राजा को राजधर्म का पालन करना चाहिए। तमाम अब तक हम लोग डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र और जनतंत्र में ये हमने सुना है कि हमेशा सदैव सत्ता पक्ष जो है अपने पूरे कालखंड का योजनाओं का नाम लेता है, योजनाओं में वो परसेंटेज की गिनती कराता है, परसेंटेज के आधार पर वो देश को ये बताना चाहता है कि हम ऊर्जा के क्षेत्र में इतना आपका काम किए हैं, इतना बाकी है, हम आगे करेंगे। लोहा के क्षेत्र में, कोयला के क्षेत्र में, सड़क के क्षेत्र में, नहर के क्षेत्र में, बिजली के क्षेत्र में, कानून व्यवस्था के क्षेत्र में और आवाम के सद्भाव और एकता के क्षेत्र में हमने क्या किया है और क्या नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो आने वाला कब में, कब कल में मैं करूंगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि राजा का राज धर्म ही धर्म है, धर्म का कोई आकार नहीं है। धर्म एक विश्वास है, धर्म एक आस्था है। धर्म जब विश्वास और आस्था में तब्दील हो जाए तो उसको राज से जोड़ना ही पाप है। तो राज और धर्म ये दोनों दो चीज है। राजा का धर्म अलग है, उसकी परिभाषा अलग है। आज जो ये धर्म बताया जा रहा है इसकी परिभाषा अलग है।
आज मल्लिकार्जुन खड़गे का एक जगह से बयान आया, एक अपने प्रत्याशी के लिए जो है लगे मंच पर, उन्होंने कहा, प्रत्याशी का नाम था शिव, उन्होंने कहा है कि ये राम से लगातार जो है बराबर बात, मतलब उनके उनसे आगे निकल करके दिखते आए हैं। तो राम और शिव को भी बांटने का काम उत्तर दक्षिण ये सब तमाम चीज़ें चल रही हैं चुनाव से पहले, कैसे देख रहे हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी तो विकास के नाम पे चुनाव लड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी देश की एकता के नाम पे लड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी किसानों, नौजवानों के नाम पर लड़ रही है।
रोजगार के नाम पे लड़ रही है। भारतीय जनता पार्टी अलगाववादी ताकत जो देश को टुकड़े टुकड़े में बांटना चाहते थे, टुकड़े टुकड़े गैंग के रूप में जो काम करती थी। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार का चुनाव विपक्ष जो है वो पाँच साल पाँच प्रधानमंत्री के रूप में लड़ रही है। एक साथ ममता बनर्जी प्रधानमंत्री रहेंगी, एक साल शरद पवार रहेंगे, एक साल लालू रहेंगे, एक साल अखिलेश यादव और एक साल राहुल गांधी रहेंगे। तो ऐसे पाँच प्रधानमंत्री की सरकार है और एक तरफ वो चेहरा जो दस साल तक प्रधानमंत्री के रूप में जिसने देश को मजबूत किया है। तो देश की जनता है, लगातार आपने देखा कि अभी चुनाव हुआ है, उत्तर प्रदेश का अगर आकलन किया जाए तो सोलह सीटों पर अगर चुनाव हुआ तो सोलह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से मजबूत है और आने वाली अस्सी सीटों में भी भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में मजबूत होगी। और ये चीज़ें तो देखिए आरोप लगाया जाता था विपक्ष का कि भारतीय जनता पार्टी धर्म की राजनीति करती, लेकिन आपने देखा कर्नाटका से लेकर जहाँ कहीं पर भी बात हो रही वहाँ पर भी यही बात हुई कि ओबीसी का आरक्षण खत्म करके मुसलमानों को आरक्षण दिया जाएगा। और अब इस तरीके से कि राम और शिव में लड़ाई कराने की बात अगर कर रहे हैं तो ये हमको ख्याल, हमारे ख्याल से तो इलेक्शन आयोग पर, इलेक्शन आयोग को चाहिए कि इनके ऊपर जो है सख्त से सख्त कार्रवाई करे। जो वहाँ से प्रत्याशी उनका चुनाव, उनका नामांकन भी रद्द होना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर अब जो है इस तरीके से मतलब भगवान को भगवान से लड़ाने की बात अगर कर रहे हैं तो इससे बड़ा जो है घोर कलयुग कोई नहीं हो सकता। और कांग्रेस वालों की सद्बुद्धि पूरी तरीके से समाप्त हो चुकी, हताशा निराशा जो लगातार दो बार के चुनाव में परिणाम जो दिखा है तो उससे यही लगा कि कांग्रेस का जो है मनोबल पूरी तरीके से गिर चुका है।
देखिए, हम किसी पार्टी का या जातिगत या धर्म के उस पर हम नहीं बोल रहे हैं। शिव की और राम की तुलना किसी से नहीं हो सकती है, ठीक है। जैसे एक व्यापारी होता है, ठीक है, तो एक कहावत, एक मतलब आंखों देखा बता देते हैं। एक हमारे गांव में थे, किसान थे जो है, तो वो गुड़ बनाते थे, तो गुड़ में थोड़ी राख मिला दिया करते थे और उसको बाज़ार में ले जाते थे बेचने। और जब बाज़ार में बैठते थे सबसे ऊंची आवाज़ उनकी होती थी, सबसे बढ़िया गुड़ है हमारा, एक नंबर का गुड़ है, कोई मिलावट नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो जिसकी भी सत्ता आती है, जिसकी भी सरकार होती है, वो कहती है हमारा बहुत बहुत बढ़िया सरकार है, कोई हमारे मुकाबले कोई योद्धा नहीं है। लेकिन वो जनता बताती है, जनता सबको दो बार अवसर देती है, तीसरी बार अवसर नहीं देती है।
तो ये राम शिव में बांटना, उत्तर दक्षिण करना, ये ये कितना सही है, इस पर क्या कहना?
ये तो गलत है, सरासर गलत है भाई। भगवान को कोई जानता है? भगवान के, भगवान से किसी की तुलना हो सकती है?
आज सीएम ने भी बोला मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर के कि भगवान राम उनको सद्बुद्धि दे,
भाई वो बात तो सही है, सद्बुद्धि तो देना ही चाहिए। अगर ऐसी बातें हो रही है तो सद्बुद्धि ज़रूर मिलना चाहिए उनको।
बुद्धि मिलनी चाहिए।
जी।
क्या कहना चाहते हैं आप? आज कांग्रेस के जो नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे का बयान आया कि शिव राम के सामने हमेशा खड़े रहे हैं, शिव उनके प्रत्याशी का नाम था, बराबर उनका कहना है कि जो है मजबूती से खड़े रहे हैं, कैसे देख रहे हैं?
भगवान राम और शिव को भी बांटने का काम शुरू।
देश की बड़े देश की बड़ी बड़ी पार्टियों के ये बड़े बड़े नेता जब भगवान की बात करते हैं तो आशय होता है कि चुनाव लड़ रहे हैं आप जनता के लिए, जनता को फ़ायदा कराने के लिए कि आप भगवान की लड़ाई लड़ा कर आप एक तरफा सिर्फ आप अपने लिए फ़ायदा देखना चाहते हैं। जनता परेशान है, रोज़गार नहीं है, महंगाई है, बेरोज़गारी है, उनका अपना भविष्य, उनके भविष्य के लिए सोचना चाहिए या शिव शिव आके नौकरी लगवाएंगे या यहाँ आके राम लगवाएंगे। ये लोकतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक देश है, यहाँ शिव और राम आके नौकरी किसी की नहीं लगवाएंगे। लोगों को ध्यान करना चाहिए कि आपके अपना वोट ज़रूर दें। मेरा सब आपके चैनल के कहने ये माध्यम से ये कहना है कि लोग अपना वोट का इस्तेमाल ज़रूर करें और सही गलत का चिन्ह करके आप अपने वोटों के अपनी ताकत को सरकार को बदलने का काम करें, क्योंकि इस टाइम जो ज़रूरत है यहाँ पे वो लोगों को रोज़गार की ज़रूरत है और महंगाई बेरोजगारी से जो परेशान है, जूझ रहे हैं, उससे निजात लेने की ज़रूरत है।
क्या लगता है आपको कि आज जो बयान आया मल्लिकार्जुन खड़गे का कि राम के ब-, इस पर बराबर हमला करते रहे शिव, शिव उनके प्रत्याशी का नाम था, भगवानों को भी बांटने का काम चल रहा है, राम शिव उत्तर दक्षिण,
देखिए, मल्लिकार्जुन अपनी हार से बौखला बौखलाहट मच गई है पूरे इंडिया गठबंधन टीम में, और जब बौखलाहट मचती है तो उलूल जलूल बयान वो देते रहते हैं। उनकी नियति और नीत, नीत, नीत में दोनों में खोट है और मल्लिकार्जुन जी बहुत बड़े नेता हैं और उनको सद्बुद्धि मिलना चाहिए और कांग्रेस को खात्मा होने के कगार पे है, इसलिए वो उलूल जुलूल बयान देते हैं, आ रहे हैं।
क्या लग रहा है कि ये खाली सनातन को लेकर के या हिंदू धर्म के ही लोगों को इस तरह से या विषय उनके विषयों को छेड़छाड़ करना, किसी अन्य धर्म को लेकर के क्या नहीं हो?
देखिए देखिए सन सनातन धर्म के अपमान करने वालों के यहाँ धरती पे तो जगह है नहीं, और जनता ने भी इनको आईना दिखा दिया है। इनको 2014 हराया, इनको 17 हराया, इनको 19 हराया, इनको 22 हराया, इनको 23 हराया, तभी इन लोगों को सद्बुद्धि नहीं आ रही है। ये हार का बौखलाहट है और हार के बौखलाहट से उन्होंने उलूल जुलूल बयान देना शुरू कर दिया है और कांग्रेस पार्टी समाप्तवादी पार्टी की तरफ निकल चुकी है।
क्या कहना चाहेंगे आप?
किस पे?
आपने विषय सुना, क्या लग रहा है कितना सही है या इस तरह से राम और शिव की बात करना, उस पर सवाल खड़ना, खड़े करना, विवाद करना,
जी। नहीं, धर्म के मामले पे चुनाव होना ही नहीं चाहिए। चुनाव तो जनता के मुद्दों पे होना चाहिए और यही पक्ष और विपक्ष दोनों को सोचना चाहिए कि जनता
इस तरह की चर्चाएं नहीं होनी चाहिए।
नहीं, धर्म के नाम पे हमारी धर्म सभाएं हैं और भी जगह हैं, उन पे धार्मिक मुद्दों पे चर्चा हो, लेकिन राजनीति में चर्चा ठीक नहीं लगती।
क्या लग रहा है राम और शिव को लेकर के भी एक बयान आ गया है अब मल्लिकार्जुन खड़गे का। आज सीएम काफ़ी उन्होंने कहा कि राम उनको सद्बुद्धि।
पत्रकार महोदय साहब, आप ये बताइए, ये भारतीय जनता पार्टी वाले कभी मुद्दे की बात करे हुए हैं? केवल राम को लेके और मंदिर को लेके, हिंदू मुस्लिम को लेके ये राजनीति कर रहे हैं। और जनता इतनी मूर्ख नहीं है, जनता भी जाग चुकी है अब।
जो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो काम हमारे अखिलेश यादव जी ने किया हुआ है, दस साल के काल काल में मोदी जी ने कौन से काम किए हैं? पहली तो बात है, कौन सा विकास किया हुआ है? जो माननीय अखिलेश यादव जी ने विकास किया हुआ है और हमारे धरतीपुत्र मुलायम सिंह ने जो गरीबों को कंधे से कंधा मिला के चले हुए हैं और वही हमारे अखिलेश यादव जी कर रहे हुए हैं, राहुल गांधी भाई हमारे कर रहे हुए हैं। और भारतीय जनता पार्टी केवल जुमलेबाजी की यह सरकार है, इनके पास जुमले हैं केवल, बाकी कोई वादे नहीं है। और चार जून भाजपा ढूंढ।
क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए तो समय बताएगा। है और बात रही तो आज कल देखा होगा एक जनसभा में सुभाष चाचा भी बोल दिए थे भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। तो।
आने वाले दिनों में देखना होगा कि आखिर किस मुद्दों के सहारे कौन कैंडिडेट किसके साथ जुड़ता है। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ शुभम पांडे, न्यूज स्टेट, लखनऊ।